नमस्कार दोस्तों, आज हम बना रहे हैं साबूदाने की खिचड़ी, वो भी बिल्कुल मार्केट जैसी। तो यहाँ पर मैं देखिए दो कटोरी साबूदाना ले रही हूँ और मैं साबूदाना को दो बार पानी से अच्छे से धोकर इसे हम रख लेंगे। इसे हल्के हल्के हाथों से हमें धोना है। तो ये देखिए मैंने साबूदाना को धो के रख लिया है। अब मैं इसे पानी डालकर तीन से चार घंटे के लिए इसे भिगो कर रख दूँगी। तो हमें पानी इतना ही डालना है, थोड़ा सा साबूदाने के ऊपर पानी होना चाहिए। ये देखिए इस तरीके से। तो अब हम इसे रख देंगे तीन चार घंटे के लिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये तीन चार घंटे के बाद हमारे साबूदाने अच्छे से फूल गए हैं। ये देखिए इस तरीके से चेक कर लेंगे हम। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने साबूदाना बनाने के लिए चार पांच आलू ले लिए हैं, सात आठ हरी मिर्च, एक नींबू लिया है, एक कटोरी मूंगफली के दाने ले लिए हैं। तो हम सब में पहले मूंगफली के दानों को सेक कर रख लेंगे। तो हम इसे हल्की आंच पर सेक लेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए मैंने इन्हें सेक लिया है और अब मैं इसे प्लेट में निकाल लूँगी। तो ये मैंने प्लेट में निकाल लिए और इसके छिलके निकाल कर साफ़ करके रख लूँगी। और अब मैंने कढ़ाई में एक चम्मच के करीब तेल डाल दिया है और इसमें मैं आधी चम्मच जीरा डाल दूँगी। तो अब हम इसमें आलू मैंने काट के रखे, हरी मिर्च और यहाँ पर थोड़े से कड़ी पत्ता लिए हैं, तो मैंने साथ में डाल दूँगी फ्रेंड्स। मैं कड़ी पत्ता पहले नहीं डालूँगी, पहले डालने से वो जल जाते हैं, इसलिए मैं साथ में डाल रही हूँ। इससे कड़ी पत्ता जलेंगे नहीं और उसका जो टेस्ट है वो एकदम बढ़िया आएगा। तो हम आलूओं को अच्छे से भून लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारे आलू भून रहे जब तक हम यहाँ पर मूंगफली के दानों को दरदरा पीस के रख लेंगे। तो हमें मूंगफली के दाने दरदरे पीस के रखने हैं इस तरीके से। तो मूंगफली के दाने पीस लिए हैं। अब मैं आलूओं को देख लूँगी। तो आलू भी हमारे पक चुके हैं। यहाँ पर मैं फरियाल वाला नमक डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार। तो अब हम मूंगफली के दाने भी इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से हम मिला लेंगे और इन्हें हम मध्यम आंच पर थोड़ी देर भूनेंगे। एक मिनट के लिए हम इसे भून लेंगे अच्छे से। तो फ्रेंड्स, जब तक हम इसमें साबूदाने में नमक डाल देंगे, स्वाद के अनुसार हमें इसमें नमक डाल देना है। और एक चम्मच के करीब दरदरी वाली लाल मिर्च डाल रही हूँ और दो चम्मच यहाँ पर मैं शक्कर डाल रही हूँ।
और हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। इन सब चीज़ों को डालकर हमें अच्छे से मिला लेना है। इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च और शक्कर डालने से साबूदाने का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, तो आप ज़रूर इसमें डालिएगा इस तरीके से। तो अब ये देखिए, हमने आलूओं में दाने अच्छे भून लिए हैं। अब हम यहाँ पर साबूदाने को इसमें डाल देंगे। तो हमने साबूदाने डाल दिए हैं और अब हम इसे अच्छे से आलूओं में मिला लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसे इस तरीके से अच्छे से मिला लेना है। अब मैं ऊपर से नींबू निचोड़ कर इसमें डाल दूँगी और इसे हम अच्छे से नींबू में एक बार और मिला लेंगे ताकि नींबू अच्छे से इसमें मिल जाए। तो अब फ्रेंड्स, मैंने इसे अच्छे से मिला लिया है। अब मैं इसे एक मिनट के लिए ढक के रख दूँगी। तो एक मिनट हो चुका है और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी साबूदाना खिचड़ी भी बन चुकी है। देखिए कितनी सॉफ्ट सॉफ्ट बने हैं और साबूदाना भी बहुत सॉफ्ट है फ्रेंड्स। तो अब हम ऊपर से हरा धनिया डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, आप अगर इसी तरीके से बनाएंगे तो आपके साबूदाने भी एकदम सॉफ्ट रहेंगे और आपकी साबूदाना खिचड़ी बहुत अच्छी और टेस्टी बनेगी। तो प्लीज़ आप फ्रेंड्स इसी तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, कितने अच्छे साबूदाने की खिचड़ी बनी है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके बताइएगा। तो अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। तो दोस्तों, आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और जो भी मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और आपको मेरे चैनल पर मिलेगी आसान सी रेसिपी, तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। तो फ्रेंड्स, हम फिर मिलेंगे एक नई सी रेसिपी के साथ। जब तक के लिए नमस्कार, टाटा, बाय बाय। और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स।